ओम शांति। आज 15 नवंबर 2022। आज की साकार मुरली से बाबा हम बच्चों को गुण सिखाते हैं, सुखदाई बनने का गुण। सुखदाता के बच्चे हैं तो सदा सबको सुख देना है, और जो खुद खुश रहेगा, सुख का अनुभव करता, वही सबको सुख दे सकता है। बाबा बच्चों को कहते हैं तुम्हें कभी भी किसी को दुख नहीं देना है, न स्वयं को न दूसरों को, न दुख देना न दुख लेना है। क्योंकि अगर कोई भी विकर्म करते हैं, कोई भूल करते हैं, भूल करके छिपाते हैं, कोई भी उल्टा काम करते हैं, तो बाबा कहते हैं ये सब धीरे धीरे ये आदतें बढ़ती जाती हैं और फिर वो दुखदाई बन जाते हैं। इसीलिए अपने पर अटेंशन देना है, अपना टाइम वेस्ट करना ये अपने आप को दुख देना ही है। इसलिए बाबा कहते हैं अपने समय को भी व्यर्थ न गवाओ, अपने मैनर्स अच्छे बनाओ, सबको सुख दो। बाबा कहते हैं बच्चों को सुख जो है ना वो दो प्रकार के होते हैं, एक है अविनाशी सुख और दूसरा है अल्पकाल का सुख। अल्पकाल का सुख जो होता है वो सुख सुविधा के साधनों के द्वारा मिलता है, और जो अविनाशी सुख है वो ईश्वरीय सुख या अतीन्द्रिय सुख है, जो आत्मिक स्थिति है और परमात्मा की याद से हमें प्राप्त होता है। जो ऐसा सुख का अनुभव करते हैं, अतीन्द्रिय सुख का या ईश्वरीय सुख का, अल्पकाल के सुख उनके पीछे अपने आप आते हैं, क्योंकि वो एक परछाई के समान है। जैसे आप सूर्य की ओर चलते हैं या रोशनी की ओर चलते हैं तो आपकी परछाई अपने आप पीछे पीछे आती है। अगर विमुख होते हैं सूर्य के या रोशनी के तो परछाई के पीछे भागते रहो, परछाई को आप कभी भी कैच नहीं कर सकते हैं। सूर्य के सम्मुख अपना मुख रखकर आगे बढ़ना तो परछाई अपने आप पीछे आएगी। ऐसे ही अतीन्द्रिय सुख का, ईश्वरीय सुख का जो अनुभव करता है उसके पीछे अल्पकाल के सुख अपने आप आते हैं। तो ऐसे अतीन्द्रिय सुख का अनुभव जितना याद में रहेंगे और ज्ञान का प्रयोग करेंगे अपने जीवन के अंदर और दूसरों को भी ज्ञान की रोशनी देंगे तो उन्हें भी सुख का अनुभव करा सकेंगे। ऐसा सच्चा सुख सबको देना है। स्थूल सुख तो अल्पकाल का है जो सदा नहीं रहने वाला, लेकिन अतीन्द्रिय सुख देंगे जो सदा रहेगा, अविनाशी सुख रहेगा। कभी भी दुख की लहर न आए, सदा सुखदाई बने। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।